नमस्कार दोस्तों, मैं आपका मैथ्स मेंटर आकाश अनअकैडमी के इस platform पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आशा करता हूं स्वस्थ होंगे, बढ़िया होंगे एंड आपकी प्रिपरेशन भी बढ़िया तरीके से चल रही होगी। तो एक बार कमेंट्स में बता दीजिए कि yes sir we all are okay, all are fine, audio video सब कुछ क्लियर है। तो चलो एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए, जो फेस्टिव ऑफर है वो एक दिन और बढ़ गया, यानी कि फेस्टिव ऑफर आज भी है। तो आज भी आप लोग इस ऑफर का फायदा उठा सकते हैं। इस कोड के साथ कोड आप लोग यूज कर सकते हैं। जो कूपन कोड है, डिस्काउंट कोड है, वो है आकाश जीरो वन और इस कोड से आपको टेन परसेंट ऑफ मिलेगा ही मिलेगा। साथ ही साथ दो महीने का एक्स्ट्रा एक्सेस एक साल वाले Subscription पर और दो साल वाले Subscription पर चार महीने का एक्स्ट्रा एक्सेस मिल जाएगा, यानी कि बारह मंथ बराबर चौदह हो जाएगा और चौबीस मंथ बराबर अट्ठाईस हो जाएगा। तो ये आप लोगों को एक्सेस यहाँ से मिल जाएगा। तो इस ऑफर का बेनिफिट जरूर उठाइएगा, ठीक है। अब ये ऑफर जो बढ़ा है वो स्टूडेंट्स के मैसेजेस एंड डिमांड्स को देखते हुए यहाँ पर बढ़ा है, ठीक है। तो चलिए इसका फायदा उठा सकते हैं। बहुत बढ़िया भाई, बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन। चलो आगे की तरफ चलते हैं। आज इस सेशन में अपन लोग आ, अच्छा एक चीज़ और, अगर आप लोगों ने ये 22 जनवरी वाले जो स्कॉलरशिप वाला टेस्ट है एसएससी एस्पिरेंट्स के लिए, अगर इसमें अभी तक एनरोल नहीं किया तो फटाफट से इसमें एनरोल कर लीजिएगा। ये 2 पीएम पर आप लोगों का होने वाला है, ठीक है। 2 पीएम पर आप लोगों का ये टेस्ट होने वाला है, तो इसमें एनरोल कर लीजिएगा आप लोग, क्योंकि ये एग्ज़ाम है दो बजे। इसका हिस्सा ज़रूर बनिए। टॉप 500 स्टूडेंट्स को, टॉप 500 स्टूडेंट्स को आ, यहाँ पर स्कॉलरशिप दी जाएगी रैंक वाइज, तो इसका हिस्सा ज़रूर बनिएगा। चलो अब अब हम लोग ना डिस्कस करेंगे Compound Interest. सारी कहानी भूल जाओ, ये पहले अपन लोग Compound Interest डिस्कस करते हैं, ठीक है। सबसे पहली चीज तो यही आती है कि व्हाट इज compound interest. भाई इंटरेस्ट तो सुना है, सिंपल इंटरेस्ट देखा अभी हम लोगों ने। अब हम लोग इसी सीरीज को आगे बढ़ाएंगे तो हाँ, हमें यहाँ पर दिखेगा Compound Interest. हमें क्या दिखेगा? Compound Interest दिख जाएगा। अब हमें इसी सीरीज में आगे क्या दिखेगा? Compound Interest दिख जाएगा। इसी सीरीज, इसी श्रृंखला में चक्रवृद्धि ब्याज को हम लोग अब देखेंगे। तो Compound Interest क्या है? इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट। अगर मैं Compound Interest को थोड़ा सा और मॉडिफाई करूं या कुछ और नई टर्म में बोलूं तो मैं कह सकता हूं कि इसका मतलब होता है इंटरेस्ट ऑन interest, interest on interest, बोलो यस और नो। इंटरेस्ट ऑन इंटरेस्ट यानी कि ब्याज पर भी ब्याज। इसका खेल क्या होगा यहां से, ब्याज पर ब्याज, ब्याज पर ब्याज इसकी कहानी है, इसका नाम है ब्याज पर ब्याज। अब ब्याज पर ब्याज का क्या खेल है, वही खेल हमें समझना है कि ब्याज पर ब्याज का क्या खेल रहने वाला है। ठीक है, ध्यान से देखना कि ब्याज पर ब्याज का क्या खेल है। जैसे मैं किसी से एक हजार रुपये उधार लेकर आया और ब्याज की वार्षिक दर है दस प्रतिशत, कितनी है? दस प्रतिशत, और टाइम है अपने पास तीन साल, टाइम या दो साल पहले मान लेते हैं, टाइम कितना है? दो साल। बोलो टाइम कितना है? दो साल, टाइम है दो साल। तो अगर मैं इस पर Compound Interest की बात करूंगा तो इस मैं ये कह सकता हूं कि पहले साल दस परसेंट मिलेगा, बहुत ध्यान से समझना, दूसरे साल भी दस परसेंट मिलेगा, और ये जो पुराना वाला साल का ब्याज है ये इसका भी दस परसेंट, तो दस का दस परसेंट कितना हो जाएगा? एक परसेंट, तो ब्याज पर भी ब्याज मिलेगा, यानी कि दस और दस बीस और एक इक्कीस, तो टोटल ब्याज कितना हो जाएगा? इक्कीस परसेंट। ब्याज कितना हो जाएगा टोटल? इक्कीस परसेंट हो जाएगा। बोलो यहां पर ये कह सकता हूं, इसी दस परसेंट को फ्रैक्शन में अगर लिखा जाए तो मैं लिख सकता हूं एक बटे दस। दस परसेंट का मतलब होता है, परसेंटेज हम लोगों ने डिस्कस किया तो वहां पर वन बाई टेन, एक बटे दस का मतलब है कि दस रुपए अगर मूलधन है तो एक रुपये ब्याज मिलेगा, यानी कि वैल्यू कितनी हो जाएगी? ग्यारह। अमाउंट कितना हो जाएगा? ग्यारह, एक साल बाद। दूसरे बार दूसरे साल फिर दस से ग्यारह, क्योंकि ब्याज की दर तो यही है, दूसरे साल फिर दस से ग्यारह, मल्टीप्लाई करोगे तो आप ये कह सकते हो कि अगर मूलधन एक सौ रुपये है तो जो अमाउंट है वो इसका मल्टीप्लाई करोगे तो एक सौ इक्कीस हो जाएगा। अमाउंट कितना हो जाएगा? एक सौ इक्कीस हो जाएगा, यानी कि कितने रुपए? इक्कीस परसेंट का ब्याज मिल रहा है हमें। इक्कीस रुपए मिले हैं सौ पर, यानी कि इक्कीस परसेंट। तो ये क्या है? Compound Interest है। तो यहां से एक बात तो पता चली कि चक्रवृद्धि ब्याज सक्सेसिव होता है। वेरी गुड, यहां तक पॉइंट क्लियर। नमस्कार भाई सारे लोगों को। यहां इतना पॉइंट क्लियर है कि चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है, हमें पता चल गया यहां से। चक्रवृद्धि ब्याज जो होता है वो सक्सेसिव होता है, ठीक है, सक्सेसिव होता है। पॉइंट क्लियर। यहां से अब चीजों को देखना, मैं यहां पर इसका दूसरा भी तरीका लिख सकता हूं कि अगर मुझे एक हजार रुपए, तो मैं एक हजार का इक्कीस परसेंट निकाल सकता हूं कि नहीं? एक हजार मूलधन है, उसका इक्कीस परसेंट ब्याज आ सकता है। अब मैं यहां से भी कर सकता हूं कि अगर हमारे पास मूलधन एक हजार है, मूलधन एक हजार रुपए है।
तो पहले साल का जो ब्याज होगा वो दस परसेंट आएगा। पहले साल का ब्याज कितना? दस परसेंट, यानी कि कितना आएगा? सौ रुपये आ जाएगा। बोलो क्लियर। दूसरे साल का ब्याज दस परसेंट यानी कि सौ रुपये मिलेगा और इस सौ रुपये पर भी दस परसेंट यानी कि दस रुपये मिलेगा। इस सौ रुपये पर भी दस परसेंट यानी कि दस रुपये मिलेगा। बोलो हाँ या ना? इस सौ रुपये पर भी दस परसेंट मिलेगा, यानी कि पहले साल सौ रुपये मिलेगा और अगले साल सौ तो मिलेगा ही मिलेगा और इस सौ रुपये पर भी दस परसेंट यानी कि कितना? दस रुपये। सौ का दस परसेंट दस रुपये, तो टोटल ब्याज कितना आ जाएगा हमारे पास? दो सौ दस रुपये आ जाएगा। बोलो हाँ या ना? दो सौ दस रुपये आ जाएगा। बोलो क्लियर। दो सौ दस रुपये आ जाएगा किस पर? एक हजार पर। यहां पर हम कंपैरिजन कर सकते हैं कि ब्याज कितना मिला है, इक्कीस रुपए मिला है। ब्याज कितना मिला यहां से? इक्कीस रुपए दिखाई दे रहा है। ब्याज कितना दिखाई दे रहा है? इक्कीस रुपए दिखाई दे रहा है। मूलधन की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दे रखी है? एक हजार। सौ की वैल्यू एक हजार, कितने गुना? दस गुना। तो दोस्तों ब्याज की वैल्यू भी दस गुना हो जाएगी, यानी कि two hundred and ten, two hundred and ten. यहां तक पॉइंट क्लियर है? दो सौ दस, इतनी चीज क्लियर सभी लोगों की? बोलो फटाफट से, यहां तक चीजें clear? Got it. Next point आगे भी समझिएगा। रेट हमारे पास दस परसेंट दे रखा है, टाइम दे रखा है तीन साल। इन्हीं चीजों को बस ध्यान से समझना है। और मूलधन यानी कि प्रिंसिपल दे रखा है हमारे पास दस हजार रुपए। कितना दे रखा है? दस हजार। तो हमसे दो चीजें पूछी है कि एक तो अमाउंट बताओ यानी कि मिश्रधन बताओ और एक Compound Interest बताओ कि चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा। तो दस परसेंट का मतलब क्या होता है? दस परसेंट का मतलब होता है एक बटे दस परसेंट का मतलब होता है एक बटे दस। टाइम तीन साल है यानी कि यहां लिखोगे प्रिंसिपल, यहां लिखोगे अमाउंट। पहले साल दस से ग्यारह यानी कि दस रुपए मूलधन, तो एक रुपये ब्याज लगेगा, तो अमाउंट विल बी इलेवन। फिर सेकेंड ईयर में भी ten to eleven and third year में भी टेन टू इलेवन। मल्टीप्लाई करोगे, मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा अपने पास कि अगर थाउजेंड रुपीज प्रिंसिपल है तो इसका भी मल्टीप्लाई कर दोगे, ये हो जाएगा वन थ्री थ्री वन। अमाउंट कितना मिलेगा? एक हजार तीन सौ इकतीस, यानी कि ब्याज कितना आ जाएगा हमारे पास? ब्याज आ जाएगा तीन सौ इकतीस रुपए, ब्याज आ जाएगा तीन सौ इकतीस रुपए। यहां से चीजें क्लियर। मगर ये ब्याज तीन सौ इकतीस तब आएगा जब मूलधन एक हजार होगा, मगर हमारा मूलधन तो दस हजार है, हमारा मूलधन दस हजार है, मूलधन कितने गुना है, दस गुना, तो ब्याज भी दस गुना हो जाएगा, यानी कि वैल्यू कितनी आ जाएगी, three three one zero, three three one zero. बोलो किसी को कोई दिक्कत, किसी को कोई परेशानी यहां तक? एक चीज और ध्यान से यहां पर चीजों को समझते चलना साथ ही साथ दोस्तों आप लोग, कि अगर मुझसे कोई आदमी ये कह दे कि एक हजार रुपए हमारे तीन साल में एक हजार तीन सौ इकतीस हो गए, एक हजार रुपए का मूलधन तीन साल बाद देखा तो एक हजार तीन सौ इकतीस रुपए हो गया। हमसे कोई कह रहा है कि ब्याज की दर बताओ, रेट बताओ, तो अगर टाइम तीन साल है तो क्यूब रूट कर दोगे, यानी कि घनमूल निकाल लोगे इसका। तो एक हजार का घनमूल करोगे तो दस आ जाएगा और एक हजार तीन सौ इकतीस का घनमूल करोगे तो ग्यारह आ जाएगा। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि दस रुपए से एक साल में वैल्यू ग्यारह हो रही है। देखो पहले साल दस से ग्यारह, दूसरे साल दस से ग्यारह, तीसरे साल दस से ग्यारह, तभी तो मल्टीप्लाई करा है, तभी तो एक हजार से एक हजार तीन सौ इकतीस हुआ है। यानी कि ये दस का क्यूब है, ये दस का क्यूब है और ये ग्यारह का क्यूब। पावर बढ़ती चली जाती है। Compound interest is the game of power. अभी हम लोग आगे क्वेश्चन देखेंगे, ये पावर वर्ड बड़ा प्यारा है यहाँ पर। तो दस से ग्यारह होने का मतलब है कि एक रुपये ब्याज मिल रहा है दस पर एक साल में, और परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई, परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई, इससे वैल्यू यहां पर आ गई, तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी अपने पास, टेन परसेंट। वैल्यू कितनी हो जाएगी अपने पास, टेन परसेंट। बोलो क्लियर? यहां पर बताओ सारे लोग, यहां पर पॉइंट क्लियर है? Got it और नॉट? Point clear? चलिए बहुत बढ़िया भाई, शानदार। Ten percent is your correct answer. यहां तक चीजें क्लियर। अब कुछ और इसमें भी आगे का खेल देख लेते हैं, थोड़ा सा आगे का खेल देख लेते हैं। देखो मेरी बात ध्यान से समझना, हमारे पास रेट दे रखा है सपोज टेन परसेंट। अभी मैं टेन परसेंट पे इसलिए कैलकुलेशन लेके चल रहा हूं जिससे आपको आसानी रहे, और टाइम दे रखा है तीन साल। सबसे पहले आप अपना क्या करोगे, रेट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करोगे, यानी कि टेन अपॉन हंड्रेड, और ये वैल्यू आ जाएगी वन बाई टेन। वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन बाई टेन।
वन बाई टेन का मतलब होता है दस से ग्यारह, या एक होना बहुत जरूरी है, यानी कि हमारे पास जो फॉर्मेट आना चाहिए वो वन अपॉन एक्स का फॉर्मेट आना चाहिए। किसका आना चाहिए? फ्रैक्शन को सॉल्व करके वन अपॉन एक्स का फॉर्मेट आना चाहिए। जैसे हमारे पास एक रेट है सोलह सही दो बटे तीन परसेंट, इसका मतलब होता है एक बटे छह। तो जो तरीका मैं यहां पर बता रहा हूं वो तरीका यहां पर चल जाएगा, क्योंकि एक बटे छह, एक वन अपॉन एक्स का फॉर्मेट आ रहा है। अभी जैसे मुझसे कोई कह दे कि क्या थर्टी सेवन पॉइंट फाइव पर ये चल जाएगा, ये तो होता है थ्री बाई एट, तो यहां तो थ्री नहीं, वन नहीं आया ना, तो यहां पर नहीं चलेगा, यहां पर वन जरूर होना चाहिए, तभी हम लोग ये वाला तरीका जो अब बताऊंगा वो तरीका अप्लाई करेंगे। फिर अगर अपने पास थ्री अपॉन एक्स या कोई भी वाई अपॉन एक्स वाला नंबर आ जाता है, फॉर्मेट फ्रैक्शन फॉर्मेट आ जाता है, तो हम क्या करेंगे वो भी बताऊंगा। तो पहले इसको समझते हैं। तो इसका मतलब होता है दस से ग्यारह, दस रुपए पे एक रुपए का ब्याज मिल रहा है, दस से ग्यारह। पहले साल का जो ब्याज मिलेगा वो इसका स्क्वायर कर देंगे, इसका स्क्वायर करोगे तो पहले साल का ब्याज मिलेगा सौ रुपए। इन दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो दूसरे साल का ब्याज यानी कि एक सौ दस रुपए, और इसका फिर से स्क्वायर कर देंगे तो तीसरे साल का ब्याज एक सौ इक्कीस रुपए। बात समझ में आ रही है? और अगर टोटल ब्याज की बात करोगे, टोटल Compound Interest की बात करोगे तो सौ, दो सौ, तीन सौ और तीन सौ इकतीस, ये तीन सौ इकतीस रुपए आ जाएगा। बोलो हाँ या ना? ये तीन सौ इकतीस आ जाएगा। सारे लोग बताओ, इतनी चीज बताओ फटाफट से। यहां पर पॉइंट क्लियर, यहां तक चीजें क्लियर हैं सभी लोगों की? चलो आगे देख लेते हैं। अब इसी को अप्लाई कर लेते हैं इस पर। जैसे हमारे पास अभी कंडीशन बताऊंगा अभी मैं इसका, अगर आप इसी का क्यूब कर दोगे, इसी का क्यूब कर दोगे तो ये प्रिंसिपल मिल जाएगा एक हजार, इसी का क्यूब कर दोगे तो ये अमाउंट मिल जाएगा वन थ्री थ्री वन। जैसे हमारे पास हम ये कह सकते हैं कि अगर एक हजार रुपए का मूलधन है तो तीन साल बाद एक हजार तीन सौ इकतीस मिलेंगे, जिसमें पहले साल का ब्याज सौ रुपए, दूसरे साल का ब्याज एक सौ दस, तीसरे साल का ब्याज एक सौ इक्कीस रुपए हो जाएगा। तरीका समझना अभी। दूसरा, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट का मतलब होता है वन बाई सिक्स। इसको ध्यान से समझ लीजिएगा। सोलह सही दो बटे तीन परसेंट का मतलब होता है एक बटे छह, यानी कि इस बात का मतलब हो गया सिक्स टू सेवन, छह रुपए पे एक का ब्याज यानी कि छह से सात। और टाइम हमारे पास दे रखा है थ्री इयर्स। टाइम क्या दे रखा है अपने पास? थ्री इयर्स का टाइम दे रखा है, थ्री इयर्स का टाइम दे रखा है। तो हम ये कह सकते हैं कि छह का क्यूब करोगे, टाइम को पावर बनाओगे तो प्रिंसिपल आ जाएगा टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन, सात का क्यूब करोगे तो अमाउंट आ जाएगा थ्री फोर्टी थ्री।
पहले साल का ब्याज इसका स्क्वायर कर दोगे छत्तीस, दूसरे साल का ब्याज इसका स्क्वायर, इन दोनों का प्रोडक्ट कर दोगे बयालीस, और तीसरे साल का ब्याज इसका स्क्वायर कर दोगे फोर्टी नाइन। टोटल compound interest कितना, इन्हें जोड़ दोगे या इसमें से इसको घटा लोगे तब भी आ जाएगा अपने पास। छह और नौ पंद्रह और दो सत्रह का सात, एक बचेगा, चार और चार आठ और चार बारह, यानी कि एक सौ सत्ताईस। फटाफट से बताइए यहां पर चीजें क्लियर, इतना पॉइंट क्लियर? बोलो पॉइंट क्लियर है? अभी हम लोग उस पॉइंट पर नहीं पहुंचना है जो आप पहुंचाना चाह रहे हो, जिस चीज को कह रहा हूं क्लियर है यहां पर? तो कॉन्सेप्ट को कॉन्सेप्ट के तरीके से समझते चलो, तभी चीजें अपने पास बचेंगी, अन्यथा चीजों में गड़बड़ी हो जाएगी भाई। चलो अभी आगे की तरफ चलते हैं। अभी अपने पास रेट दे रखा है, रेट दे रखा है ग्यारह से ही एक बटे नौ परसेंट, ये रेट दे रखा है, और टाइम दे रखा है तीन साल, टाइम दे रखा है तीन साल। अब इस पे कैलकुलेशन करोगे तो ग्यारह से ही एक बटे नौ परसेंट का मतलब होता है वन बाई नाइन, तो इसका फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है एक बटे, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है एक बटे नौ। एक बटे नौ का मतलब है कि प्रिंसिपल अगर नौ रुपए है तो अमाउंट दस रुपए मिलेगा, नौ पर एक ब्याज मिलेगा। तीन साल की बात है इसलिए क्यूब कर दो। भाई हम क्यूब क्यों करते हैं? क्योंकि पहले साल नौ से दस, दूसरे साल नौ से दस और तीसरे साल नौ से दस। हम ये कह सकते हैं कि अगर मूलधन सात सौ उनतीस रुपए है तो जो मिश्रधन मिलेगा हमारे पास वो मिश्रधन मिल जाएगा एक हजार। मिश्रधन कितना मिल जाएगा? एक हजार रुपए मिल जाएगा। बोलो हाँ या ना? मिश्रधन कितना मिल जाएगा? एक हजार रुपए मिल जाएगा। बोलो क्लियर है? मगर हमें निकालना है पहले साल कितना मिलेगा, दूसरे साल, तीसरे साल कितना। तो यानी कि नौ से दस हो रहा है, तो ये बात तो पता ही थी कि नौ का क्यूब कर दोगे तो प्रिंसिपल आ जाएगा, दस का क्यूब कर दोगे तो अमाउंट आ जाएगा। मगर पहले साल का ब्याज इसका स्क्वायर इक्यावन, दूसरे साल का ब्याज इन दोनों का प्रोडक्ट यानी कि नाइंटी, तीसरे साल का ब्याज इसका स्क्वायर यानी कि ये टोटल इंटरेस्ट मिलने वाला है, ये टोटल इंटरेस्ट मिलने वाला है 171 रुपीस। ये टोटल इंटरेस्ट होगा कब? जब मूलधन सात सौ उनतीस रुपए है उस पर एक सौ इकहत्तर रुपए का ब्याज मिलेगा और अमाउंट जो है वो एक हजार रुपए हो जाएगा। अमाउंट एक हजार रुपए हो जाएगा। बोलो क्लियर? सारे लोग बताओ फटाफट से। यहां पर पॉइंट क्लियर हुआ सभी लोगों का? इसी के साथ एक और रेट दे रहा हूं, उस रेट का बताइए जरा। एक और रेट आप लोगों को दे रहा हूं, उस रेट का बताओ। सारे लोग भाई लोग बताएंगे फटाफट से। रेट है अपने पास चौदह सही दो बटे सात परसेंट, ये रेट है अपने पास, और टाइम दे रखा है अपने पास थ्री ईयर, टाइम दे रखा है अपने पास थ्री ईयर।
बोलो टाइम कितना दे रखा है? थ्री ईयर दे रखा है। टाइम कितना दे रखा है? थ्री इयर्स दे रखा है। बोलो कौन से पेड़ वाला कॉन्सेप्ट भाई? Tree, tree method, tree method पे भी आएंगे, रुक जाओ धीरज, ट्री मेथड पे भी आएंगे, रुक जाओ भाई, थोड़ा थोड़ा, जल्दबाजी नहीं किसी भी चीज के लिए। पहले इसका बताओ जरा फटाफट से, जल्दी से। चौदह से ही दो बटे सात का मतलब होता है एक बटे सात, एक बटे सात का मतलब सात से आठ, सात से आठ का मतलब है कि मूलधन अगर तीन सौ तैंतालीस है तो मिश्रधन आपको पांच सौ बारह रुपए मिलेगा। कितना मिलेगा? पांच सौ बारह रुपए। पहले साल का उनचास, दूसरे साल का छप्पन, इन दोनों का प्रोडक्ट, तीसरे साल इसका स्क्वायर, यानी कि इसमें से घटाओगे नौ आ जाएगा अपने पास, छः चार दस पाँच पंद्रह और एक सोलह, वन सिक्सटी नाइन आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? मिक्सचर एलिगेशन में इस फिगर का बहुत बड़ा रोल आता है। कई बार इस फिगर, इन दोनों फिगर पे 343 एंड 169 पे क्वेश्चन पूछा जा चुका है। कई बार 343 एंड 169 पर क्वेश्चन पूछा जा चुका है मिक्सचर एंड एलिगेशन में रिप्लेसमेंट का। ठीक है, तो यहाँ पर ठीक है, यहाँ पर चीजें ठीक है। अब अपन लोग डिस्कस करेंगे ट्री मेथड। अब अपन लोग ट्री मेथड डिस्कस करेंगे। ठीक है, अभी अपन लोगों ने अच्छा खासा समझ लिया है, अब हम लोग ट्री मेथड समझेंगे। ट्री मेथड कहना क्या चाहता है? हम ये कह रहे हैं आपसे कि अगर मूलधन, बहुत ध्यान से चीजों को समझना, मूलधन यानी कि प्रिंसिपल हमारे पास दे रखा है सात सौ उनतीस, ये ये दे रखा है, और रेट जो दे रखा है, रेट रेट दे रखा है eleven whole one by nine percent per annum, और टाइम दे रखा है अपने पास थ्री इयर्स। टाइम कितना दे रखा है? थ्री इयर्स, तीन साल दे रखा है। टाइम कितना दे रखा है? तीन साल दे रखा है। हमारे पास टाइम कितना दे रखा है? तीन साल दे रखा है। तो ग्यारह से ही एक बटे नौ परसेंट का मतलब होता है वन बाई नाइन। ग्यारह से ही एक बटे नौ का मतलब होता है एक बटे नौ, यानी कि सात हजार दो सौ नब्बे रुपए पर। अब हमें ये सात हजार दो सौ नब्बे भी भूल जाओ, भूल जाओ। इस वन बाई नाइन का मतलब होता है पहले साल नौ से दस, दूसरे साल नौ से दस और तीसरे साल नौ से दस, यही तो इसका मतलब होगा। और जो मूलधन है वो आ जाएगा नाइन का क्यूब। ये क्यूब, ये जो तीन बार लिखा है ये किसकी वजह से लिखा है? क्योंकि टाइम तीन साल है। तो हम करते क्या हैं, हम करते क्या है कि रेट को, जो भी रेट दे रखा है उसे भिन्न में बदल लेते हैं, और जो नीचे वाली चीज आती है यानी कि डिनोमिनेटर है अपने पास, हर है, तो उस हर को उठा लो और टाइम को पावर बना दो। क्या बना दो? टाइम को पावर बना दो। तो 9 की पावर 3 यानी कि वैल्यू कितनी हो जाएगी 729। तो और ये क्या मिलेगा हमारे पास? मूलधन मिलेगा। ये मिलेगा मूलधन। हमें कुछ नहीं पता क्वेश्चन में कितना दे रखा है, हमें कुछ नहीं पता क्वेश्चन में कितना दे रखा है। बोलो समझ में आ रही है बात, हाँ या ना? बोलो फटाफट से। क्लियर? कुछ और कर लो यहाँ पर, सात सौ अट्ठाईस उनतीस सोलह कर लो, ये लो। तो हमारे पास मूलधन कितना आ गया? सात सौ उनतीस आ गया। ये बात तो हमें पता है ना, मूलधन सात सौ उनतीस। क्वेश्चन में कितना दे रखा है भूल जाओ, हमने चेंज कर दिया अभी। पहले साल का ब्याज, अब जो ब्याज की दर है वो वन बाई नाइन है, ब्याज कितना एक बटे नौ मिल रहा है, एक बटे नौ, यानी कि पहले साल जो ब्याज मिलेगा वो इस मूलधन का एक बटे नौ मिलेगा। तो इसका एक बटे नौ कितना होगा? इक्यासी रुपए, यानी कि मूलधन कितना हो गया अपने पास? इक्यासी रुपए। बोलो क्लियर? मूलधन इक्यासी रुपए आ जाएगा। दूसरे साल इक्यासी रुपए तो मिलेगा ही मिलेगा, इस वाले इक्यासी रुपए पर भी एक बटे नौ, क्योंकि इस वाले ब्याज पर भी ब्याज चाहिए, यानी कि इक्यासी का एक बटे नौ यानी कि नौ रुपए, इक्यासी का एक बटे नौ यानी कि नौ रुपए। तीसरे साल इक्यासी तो मिलेगा ही मिलेगा, और इससे पहले जितना ब्याज है उस सब ब्याज पर भी ब्याज लो, तो यानी कि इस वाले इक्यासी पर नौ रुपए, इस वाले इक्यासी पर नौ रुपए, और इस वाले इक्यासी पर भी नौ रुपए, और इस नौ रुपए पर एक रुपया, नौ का एक बटे नौ एक रुपया मिलेगा। तो मैं ये कह सकता हूं कि पहले साल इक्यासी रुपए का ब्याज मिलेगा, दूसरे साल नब्बे रुपए का ब्याज मिलेगा, और तीसरे साल सौ रुपए का ब्याज मिलेगा, और टोटल ब्याज अपने पास आ जाएगा वन सेवेंटी नाइन। बोलो यहां तक पॉइंट क्लियर है कि नहीं क्लियर है? वन सॉरी वन सेवेंटी वन, यहां तक पॉइंट क्लियर है कि नहीं क्लियर है? सारे लोग बताओ। अब क्वेश्चन में मूलधन दे रखा है उनतीस सौ सोलह और हमने कितना माना है सात सौ उनतीस, तो सात सौ उनतीस की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखी है उनतीस सौ सोलह, कितने गुना? चार गुना, चार गुना।
तो भाई जब ये चार गुना है तो ब्याज भी चार गुना हो जाएगा। अब कोई भी हमसे कुछ भी पूछ सकता है कि पहले साल का ब्याज वो भी चार गुना, दूसरे साल का ब्याज, तीसरे साल का ब्याज, तो ब्याज भी कितना हो जाएगा, ब्याज भी चार गुना हो जाएगा। यानी कि जो Compound Interest आने वाला है वो एक सौ इकहत्तर गुणा चार, एक सौ इकहत्तर गुणा चार ये रहने वाला है। बोलो हाँ या ना। चार सात चौक अट्ठाईस, अरे सत्रह चौका अड़सठ, ये लो छह सौ चौरासी अपना आंसर आएगा। तो पॉइंट समझ गए, ट्री मेथड क्या है, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है। इफेक्टिव रेट से भी बताऊंगा, टेंशन क्यों ले रहे हो, धीरे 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 चलेंगे। थ्री थ्री वन का मेथड भी समझेंगे, फोर सिक्स फोर वन का मेथड भी समझेंगे चार साल के लिए, मगर समझेंगे धीरे धीरे, क्योंकि अगर जल्दबाजी कर दी तो समझ लेना खत्म हो जाओगे, कॉन्सेप्ट नहीं सीख पाओगे। तो चलो रेट अपने पास फिर से दोबारा से एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। रेट दे रखा है अपने पास नौ सही एक बट या साढ़े बारह परसेंट ले लेते हैं। रेट कितना दे रखा है, साढ़े बारह परसेंट, और टाइम दे रखा है अपने पास तीन साल। ग्राफ बनाना है इसके लिए। साढ़े बारह परसेंट का मतलब होता है एक बटे आठ। मैंने आप लोगों को बताया है कि आप इसको उठा लो बस और टाइम को पावर बना दो, तो ये मूलधन आ जाएगा हमारे पास आठ की पावर तीन, यानी कि पांच सौ बारह। ऐसा क्यों हुआ ये भी मैंने बताया कि पहले ये मूलधन है, ये अमाउंट है, पहले साल आठ से नौ, दूसरे साल फिर आठ से नौ और तीसरे साल फिर आठ से नौ। मल्टीप्लाई करोगे अगर पाँच सौ बारह रुपये मूलधन है तो सात सौ उनतीस रुपये आपका क्या आ रहा है, अमाउंट आ रहा है, सात सौ उनतीस रुपये अमाउंट आ रहा है। ये बात तो क्लियर है। आप ये भी कर सकते हो आठ से नौ में कि भाई पहले साल का ब्याज चौंसठ, दूसरे साल का बहत्तर और तीसरे साल का इक्यासी, ये आ जाएगा अपने पास। बोलो हाँ या ना। इतनी चीज क्लियर है, इतना पॉइंट क्लियर, इतना पॉइंट क्लियर है यहां पर चीजें। तो बट हमें क्या बनाना है, हमें ग्राफ बनाना है। हमें क्या बनाना है, ग्राफ बनाना है। और 512 का मतलब है कि पहले साल का ब्याज यानी कि एक बटे आठ कितना आ जाएगा, चौसठ। दूसरे साल का ब्याज 64 तो मिलेगा ही मिलेगा, इस चौसठ पर आठ और मिल जाएगा। फिर 64 तो मिलेगा ही मिलेगा, इस चौसठ पर आठ, इस आठ पर फिर से आठ और इस आठ पर एक, तो ये टोटल Compound Interest मिलने, ये टोटल Compound Interest मिलने वाला है। बोलो हाँ या ना, सारे लोग बताओ फटाफट से। ये टोटल Compound Interest मिलने वाला है। अब क्वेश्चन की तरफ भी चल लेते हैं। होप सो ग्राफ बनाना आप लोग सीख गए। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने कह रहा है कि यदि इक्यासी सौ रुपए अमाउंट्स को इन्वेस्ट करा जाए और तीन साल, सॉरी दो साल में कह रहा, इन टू इयर्स, दो साल में वो ग्यारह हजार छह सौ चौसठ रुपए हो गया है, तो Compound Interest की दर बतानी है, यानी कि रेट बताना है हमें कि किस ब्याज की दर पर यह पैसा लगाया गया था। खेल ये है कि इक्यासी सौ रुपए ग्यारह हजार छह सौ चौसठ रुपए में कन्वर्ट हो जाते हैं। इक्यासी सौ रुपए किसमें? ग्यारह हजार छह सौ चौसठ रुपए में कन्वर्ट हो जाते हैं। ग्यारह हजार छह सौ चौसठ रुपए में कन्वर्ट हो जाते हैं। कितने साल में? दो साल में। अभी मैंने आपको बताया था जब मैंने क्वेश्चन किया था कि भाई एक हजार रुपए हैं, अगर वो तीन साल में एक हजार तीन सौ इकतीस हो जाते हैं तो क्यूब रूट कर दो तो ये पता चल जाएगा कि एक साल में क्या हो रहा है। तो अगर ये दो साल में इतना हो रहा है तो इसका अंडर रूट कर दो। अंडर रूट जैसे ही करोगे आप लोग तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी अपने पास, नब्बे आ जाएगी, और ये वैल्यू कितनी आ जाएगी अपने पास, एक सौ आठ। ये एक सौ आठ का स्क्वायर होता है। तो मैं ये कह सकता हूं कि अगर मूलधन नब्बे रुपए है तो मिश्रधन अमाउंट आपका एक सौ आठ रुपए हो जाएगा, यानी कि कितने रुपए आपके अठारह रुपए ब्याज के मिलेंगे, और किस पर, नब्बे रुपए पर मिलेंगे। आपके अठारह रुपए मिलेंगे नब्बे रुपए पर, इंटू हंड्रेड इंटू हंड्रेड, अठारह से पांच बार और पांच से बीस बार, तो ब्याज की दर कितनी आ जाएगी, बीस प्रतिशत वार्षिक, बीस प्रतिशत वार्षिक। बोलो यस और नो। तो third one is your correct answer, third one is your correct answer. 271 कहां पर है? 271 9 टू 10 में। हाँ तो 271 कर लो। हाँ गड़बड़ हो गई भाई, ये लो 271। हमने कहीं पर 171 का भी कुछ लिख दिया था क्या? दिमाग में कुछ ऐसे ही चल रहा था। हम्म देखो यहां पर गड़बड़ हुई थी ना, ठीक है ना, यहां पर गड़बड़ हुई थी 271, very sorry very sorry, 271, got it, ठीक है। चलो 271, मैंने बताया ना कि कहीं ना कहीं गड़बड़ हुई थी, तो पिछले वाले क्वेश्चन की गड़बड़ हुई थी, वही दिमाग में 171 का फिट था, वही लिख दिया, ठीक। चलो ऐसा कई बार हो जाता है, बट इन्हीं गलतियों से, छोटी छोटी गलतियों से ही बचना है बस, ठीक है भाई। चलिए नेक्स्ट, तो अभी हम लोगों ने ये वाला क्वेश्चन देखा, इसमें कोई डाउट तो नहीं है, रेट इज ट्वेंटी परसेंट। नेक्स्ट, तीन हजार रुपए की धनराशि एक्स प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन वर्षों में तीन हजार नौ सौ तिरानवे रुपए हो जाती है। यानी कि अगर हम तीन हजार रुपए जमा करते हैं तो वो कितना हो जाएगा, तीन हजार नौ सौ तिरानवे रुपए हो जाएंगे।
तीन हजार नौ सौ तिरानवे रुपये हो जाएंगे तीन साल में। अगर इसका क्यूब रूट करोगे, इसका क्या करोगे, क्यूब रूट, तो ये वैल्यू कितनी आएगी, तीन से काटोगे तो एक हजार, तीन हजार तो किसी का क्यूब नहीं होता ना, इसको काटोगे तो ये हो जाएगा वन थ्री थ्री वन, ये आ जाएगा। इसका जब आप लोग क्यूब रूट करोगे, इसका जब आप लोग क्यूब रूट करोगे तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी अपने पास दस, और ये वैल्यू कितनी आ जाएगी अपने पास ग्यारह, ये वैल्यू कितनी आ जाएगी ग्यारह। तो यानी कि एक रुपए का ब्याज मिल रहा है किस पर, दस इंटू हंड्रेड। रेट कितना आ जाएगा अपने पास टेन परसेंट, रेट कितना आ जाएगा टेन परसेंट। बोलो गॉट इट। तो एक्स का मान कितना आ जाएगा अपने पास टेन परसेंट, तो एक्स का मान कितना आ जाएगा अपने पास टेन परसेंट। क्लियर है? बोलो। चलो बहुत बढ़िया भाई, वेरी गुड वेरी गुड रोजा। ठीक है, यहां तक चीजें क्लियर सभी लोगों की? अरे भाई यहीं पर आके पढ़ोगे तभी तो चीजें समझोगे धीरे धीरे। चलो इसको बताओ, पांच प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर आठ हजार रुपए की धनराशि कितने वर्ष में नौ हजार दो सौ इकसठ रुपए हो जाएगी? ये बात समझनी है। पांच परसेंट पर, पांच परसेंट का मतलब होता है एक बटे एक बटे बीस। पांच परसेंट का मतलब होता है एक बटे बीस, यानी कि अगर बीस रुपए हैं तो वो एक साल में इक्कीस हो रहे हैं, तो बीस से इक्कीस हो रहा है, जो भी है टाइम टाइम पावर बन जाएगी कि नहीं बन जाएगी? हम ऐसा लिख सकते हैं कि अगर कोई मिश्रधन बीस है तो बीस से इक्कीस हो रहा है, तो जो भी टाइम होगा उसको पावर बनाते हैं। अभी मैंने बताया हमें टाइम नहीं पता कितना है, मगर हमें इतना जरूर पता है क्वेश्चन में कि आठ हजार रुपए मूलधन है और नौ हजार दो सौ इकसठ रुपए मिश्रधन है। ये बीस की पावर तीन होता है और ये इक्कीस की पावर तीन होता है। अगर इससे इसकी तुलना करोगे तो n की वैल्यू, इससे इसकी तुलना करोगे तो n की वैल्यू तीन आ जाएगी। n की वैल्यू कितनी आ जाएगी? तीन। तो यानी कि ब्याज की दर पांच परसेंट के हिसाब से समय कितना लगेगा? तीन वर्ष। सभी का इतना आ रहा है? सभी लोग बताओ फटाफट से, सभी लोगों का इतना आंसर आ रहा है? बोलो फास्ट फटाफट।
क्लियर? नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखिए। What will be the amount occurred on a sum of rupees 5000 in 1.5 years, which is invested at the rate of 20% per annum, compounded half yearly, compounded half yearly. अच्छा, हाफ ईयरली वाला कॉन्सेप्ट है, उसमें परेशान मत होना। अर्धवार्षिक दे रखा है ना ये अपने पास, अर्धवार्षिक पर परेशान मत होना, सुन लेना पहले। डेढ़ साल टाइम कितना दिया गया है अपने पास? डेढ़ साल। डेढ़ साल का मतलब है पहले छह महीने, फिर छह महीने और फिर छह महीने। बोलो क्लियर है? पहले छह महीने, फिर छह महीने और छह महीने, यानी कि पहले छह महीने, दूसरे छह महीने और फिर छह महीने, डेढ़ साल ये हो गया। तो मैं इसे मान सकता हूं कि छह छह महीने वाले तीन साल, तो टाइम कितना है? Three half year. टाइम कितना है? Three half year. दूसरी चीज, रेट है बीस प्रतिशत वार्षिक, यानी कि एक साल में बीस परसेंट का रेट है, मगर हाफ ईयरली अगर लेना है तो रेट कितना हो जाएगा? रेट है यहां पर बीस प्रतिशत पर एनम। अगर हाफ ईयरली की बात करूंगा तो मैं कह सकता हूं ten percent per half year, ten percent per half year, ये मैं कह सकता हूं। अब मुझे टाइम भी मिल गया तीन साल और रेट भी मिल गया दस परसेंट, यानी कि पहले साल दस से ग्यारह, दूसरे साल दस से ग्यारह और तीसरे साल दस से ग्यारह, ये तो मुझे पता है। तो मैं ये कह सकता हूं कि अगर मूलधन एक हजार होगा तो अमाउंट एक हजार तीन सौ इकतीस रुपए हो जाएगा। और इसी एक हजार की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दे रखी है? पांच हजार। इस एक हजार की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दे रखी है? पांच हजार। तो पूछा क्या है हमसे? पूछा क्या है हमसे? कंपाउंडेड हाफ ईयरली, यही चीज पूछी है, तो ये भी पांच गुना हो जाएगी, फाइव फाइव तेरह पंचे पैंसठ और एक छह, यानी कि पांच हजार रुपए का जो मूलधन है वो छह हजार छह सौ पचपन रुपए हो जाएगा, यानी कि third one is the correct answer. बोलो, यहां तक चीजें क्लियर हैं? इस क्लास से, इस बैच से आप लोगों को हर एक एग्जाम के लिए, आप कोई सा भी एग्जाम दीजिए, आप इस चैप्टर से बच थोड़े ना सकते हो। आप ये नहीं कह सकते कि ये चैप्टर नहीं आएगा एग्जाम में, आएगा। डेली लाइफ में भी सक्सेसिव इंक्रीमेंट का बहुत बड़ा यूज है, इसको ध्यान से समझ लीजिएगा इस चैप्टर को। समझ में आ रही है बात? जो मार्केट के लोग हैं ना, वो इस चैप्टर को बहुत अच्छे से समझते हैं। अगर आपको पैसा रोटेट करना है तो इस चैप्टर की अंडरस्टैंडिंग होना बहुत जरूरी है, अन्यथा आपका कोई भी बेवकूफ बना देगा। और ये चैप्टर अगर आपको पता है ना, तो आपको आसमान में उड़ता हुआ पैसा दिखाई देता है। अगर आपके पास थोड़ा पैसा भी है तो आप उसे कैसे दुगना तिगुना कर सकते हैं इस चैप्टर की बदौलत। इस चैप्टर को समझ लो ध्यान से, ये खेल है अपने आप में ये वाला चैप्टर पूरा।
कितने वर्षों में 800 रुपए की धनराशि 4% प्रति वर्ष की दर से वार्षिक रूप से 832 रुपए हो जाएगी? तो ये तो बहुत सिंपल है, 800 रुपए पर हमें 4% का ब्याज मिल रहा है। क्या मिल रहा है? 4% का एक साल में। तो वैल्यू कितनी हो रही है? 832। और यही हमसे पूछा गया है बस कि 832 कितने साल में हो जाएगी, तो हम कह सकते हैं वन ईयर में, एक साल में वैल्यू कितनी हो जाएगी? 832 रुपए, क्योंकि 800 पर एक साल में ही ब्याज मिलेगा। बोलो क्लियर? ये तो इजी था, थ्री के नंबर थे। आ जाओ इधर आ जाओ। यदि 2000 रुपए की धनराशि का निवेश 20% वार्षिक, यदि 2000 रुपए की धनराशि का निवेश 20% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से किया जाता है, जो छमाही चक्रवृद्धि ब्याज पर संयोजित होती है, तो 18 महीने बाद राशि का पता लगाओ। 18 महीने बाद राशि का पता लगाओ कि 18 महीने, 18 महीने का मतलब क्या है? और जो पैसा आ रहा है वो छमाही आ रहा है, ब्याज जो लग रहा है वो छमाही लग रहा है, यानी कि तो टाइम कितना आ गया यहां पर, टाइम देख लो फटाफट से, टाइम कितना आ गया? टाइम आ जाएगा छमाही। छमाही का मतलब है अपने पास, पॉइंट समझना, छमाही का क्या मतलब है? छमाही का मतलब है छह छह महीने। तो 18 महीने में कितनी छह छह महीने, यानी कि पहली छमाही, दूसरी छमाही और तीसरी छमाही, तो टाइम कितना आ जाएगा? तीन हाफ ईयर। टाइम की वैल्यू आ गई तीन। रेट अगर 20% है, वार्षिक रेट कितना है अपने पास? 20% वार्षिक पर एनम, तो हम ये कह सकते हैं कि रेट हाफ ईयरली कितना आ जाएगा? 10% पर हाफ ईयर, 10% पर हाफ ईयर। बोलो ये आएगा? बस खेल जाओ इस पर, कौन सी बड़ी बात है। हमें पता है कि पहले साल 10% का मतलब होता है एक बटे दस, हमें पता है पहले साल 10 से 11, दूसरे साल 10 से 11 और तीसरे साल 10 से 11। अगर एक हजार रुपये मूलधन है तो जो अमाउंट है वो 1331 होगा, 1331 होगा। बोलो क्लियर? अमाउंट कितना होगा? 1331 हो जाएगा। मूलधन की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दे रखी है? 2000 दे रखी है, दो गुना, तो ये भी दो गुना हो जाएगा, यानी कि 266 ये अपने पास वैल्यू आने वाली है। अगर मूलधन 2000 है तो 2662 रुपए अपने पास क्या हो जाएगा दोस्तों? अमाउंट आ जाएगा, अमाउंट ये अपने पास आ जाएगा। बोलो क्लियर? यहां तक चीजें क्लियर? पॉइंट क्लियर है? ये अमाउंट आ जाएगा। Point clear, got it? Next, अगला क्वेश्चन। दस हजार रुपए के मूलधन पर, दस हजार रुपए का मूलधन है, बारह परसेंट प्रति वर्ष के हिसाब से छह महीने की अवधि के लिए कुल रकम ज्ञात करो जो त्रैमासिक रूप से लग रही हो। अब बनेगा खेल।
कंपाउंडेड क्वार्टरली त्रैमासिक, यानी कि सबसे पहले तो मुझे टाइम को ही खत्म करना पड़ेगा। टाइम दे रखा है अपने पास छह महीने, और छह महीने का मतलब क्या है, अगर इसे तीन तीन महीने में तोड़ोगे तो यानी कि टू क्वार्टर ईयर, टाइम आ गया दो साल, तीन तीन महीने वाले दो साल, तीन तीन महीने वाले दो साल, ऐसा माना जा सकता है कि तीन महीने को एक पीरियड माना है, तो एक टाइम तीन महीने का, फिर टाइम तीन महीने का, यानी कि दो क्वार्टर ईयर ऐसा माना जा सकता है, या दो क्वार्टर। ठीक है, चलो रेट कितना दे रखा है, रेट दे रखा है अपने पास बारह परसेंट वार्षिक। जब बारह परसेंट वार्षिक है तो क्वार्टरली कितना होगा, इसे एक एक साल में कितने क्वार्टर, चार, तो इसे चार से डिवाइड करोगे जब, तो तीन महीने में कितना ब्याज लगेगा, तीन परसेंट पर क्वार्टर। बोलो तीन परसेंट पर क्वार्टर, ये चीज आ गई। बस अब यहां से कर सकते हो। मूलधन कितना दे रखा है आपके पास, दस हजार रुपए दे सकते दिया हुआ है, तो आप इसे ग्राफ मेथड से भी कर लोगे। दस हजार रुपये मूलधन, पहले साल का ब्याज तीन परसेंट यानी कि तीन सौ रुपये, दूसरे साल का ब्याज तीन परसेंट तीन सौ, और इस तीन सौ का भी तीन परसेंट यानी कि नौ रुपये। कितने, नौ रुपये, तीन सौ का तीन परसेंट नौ, तो ब्याज कितना आ जाएगा अपने पास, छह सौ नौ रुपये का ब्याज आ जाएगा। तो हमसे पूछा है अमाउंट, तो अमाउंट हो जाएगा दस हजार छह सौ नौ रुपये, दस हजार छह सौ नौ रुपये। बोलो यहां तक चीजें क्लियर? दस हजार छह सौ नौ सभी का आ रहा है, बहुत बढ़िया भाई, शानदार। दस हजार छह सौ नौ सभी लोगों का आंसर आ रहा है, इसमें कोई दिक्कत? दस हजार छह सौ नौ सभी लोगों का आंसर आ रहा है। चलिए नेक्स्ट आगे की तरफ देख लेते हैं। कह रहा है कि what will be the compound interest on a sum of rupees fifty thousand after six months at the rate of twelve percent compounded quarterly. Quarterly पचास, अब यही कैलकुलेशन पचास हजार रुपए पर कह रहा है, यही कैलकुलेशन पचास हजार रुपए पर कह रहा है। अभी हम लोगों ने देखा, अभी हम लोगों ने देखा यही वाली चीज कि दस हजार रुपए पर हमें कितने रुपए का ब्याज मिला है, दस हजार रुपए पर छह सौ नौ रुपए का ब्याज मिला है। बोलो मिला है कि नहीं मिला? इससे पहले वाले क्वेश्चन में अभी हमने देखा था यही सेम क्वेश्चन कि दस हजार रुपए पर इसी कंडीशन में बारह परसेंट और छह महीने और क्वार्टरली में हमें छह सौ नौ रुपए का ब्याज मिला है। तो हमें ये देखना है कि अगर हमारे पास पचास हजार रुपया है यानी कि पांच गुना, यानी कि पांच गुना, तो हमें ब्याज कितना मिलेगा, ये भी पांच गुना मिलेगा। छह पंजे तीस, पांच नम पैंतालीस, यानी कि तीन हजार पैंतालीस।
तीन हजार पैंतालीस। फोर्थ वन इज योर। तो सिंपल क्वेश्चन है, पिछले वाले क्वेश्चन का ही फॉर्मेट है कि नहीं है। अक्सर एग्जाम में ऐसी चीजें रिपीट हो जाती हैं कि आपने कुछ प्रैक्टिस पहले से कर रखी है और उसी की डिजिट या उसी की कुछ चीजें ऐसी होंगी जो आने वाले एग्जाम में आप लोगों के क्वेश्चन या क्वेश्चन का रूप लेकर आ जाएंगी और आप उन्हें एकदम कर देते हैं। ठीक है, वहां से टाइम बच जाता है, वहां से क्या होता है, टाइम बच जाता है। What is the difference between the compound interest on rupees 4000 for one year at 12% per annum compounded yearly and half yearly? पहले तो लिखो इस क्वेश्चन पर इंपॉर्टेंट, और मैं चाहूंगा कि सभी भाई बहन इस क्वेश्चन को कम से कम दो बार जरूर पढ़ें। भाई लाइक में क्यों कमी कर रहे हो, लाइक में क्यों कमी कर रहे हो, लाइक फटाफट से करो। इस क्वेश्चन को सब कम से कम पहले दो से तीन बार पढ़ लो, ठीक है, क्योंकि जब तक लैंग्वेज समझ में नहीं आएगी तब तक ये खेल यहाँ पर समझ में नहीं आएगा। सारा खेल लैंग्वेज का है, सारा खेल लैंग्वेज का है। बोलो क्लियर? यहां पर चार हजार रुपए पर एक वर्ष के लिए बारह परसेंट। भाई अगर वार्षिक ब्याज निकालना है तो चार हजार का चार हजार का बारह परसेंट निकल जाएगा वार्षिक ब्याज। दो जीरो से दो जीरो क्लियर, बारह चौक अड़तालीस, और वैल्यू कितनी आएगी चार सौ अस्सी रुपए। वैल्यू कितनी आ जाएगी चार सौ अस्सी रुपए। तो पहली कंडीशन तो ये आ जाएगी। दूसरी कंडीशन, भाई दूसरी कंडीशन थोड़ा सा ध्यान से देखना, अगर इसी चार हजार रुपए पर, इसी चार हजार रुपए पर मैं अर्धवार्षिक रूप से निकालूं तो एक साल में बारह परसेंट, तो छह महीने में कितना निकलेगा? एक साल में दो छमाही होती है, छह महीने में कितना ब्याज निकलेगा? छह महीने में कितना ब्याज, तो यहां से छह परसेंट, तो छह चौक चौबीस, फिर ये भी छह परसेंट, छह चौक चौबीस, और इस वाले ब्याज का भी यानी कि दो सौ चालीस रुपए का भी छह परसेंट, एक जीरो से एक जीरो क्लियर, चौबीस तिया बहत्तर दूनी एक सौ चवालीस, और ये आ जाएगा फोर्टीन पॉइंट फोर। यहाँ पर कितना आ जाएगा फोर्टीन पॉइंट फोर। तो ब्याज कितना मिलने वाला है, यहीं से देख लो, ब्याज कितना मिलने वाला है चार सौ अस्सी और चार सौ नब्बे।
चार सौ चौरानवे दशमलव चार। अब इन दोनों का अंतर बताना है, बस इन दोनों का अंतर बताना है, डिफरेंस। तो यही तो डिफरेंस दिखाई दे रहा है 14, भाई जो ब्याज पे एक्स्ट्रा ब्याज मिल गया वही अंतर का काम करेगा, यानी कि 14.4 is the correct answer. 14.4 is the correct answer. बोलो clear? Done. 14.4 is the correct answer. Clear? तो एक चीज तो ये आ गई अपने पास। अब आप इसे डायरेक्ट भी कर सकते थे इसी सेम क्वेश्चन को। अब मैं डायरेक्ट का तरीका बताता हूं आप लोगों को कि इसी क्वेश्चन पर डायरेक्ट कैसे खेला जाएगा, इसी क्वेश्चन पर डायरेक्ट कैसे खेला जाएगा। एक जगह तो ये पता चल गया कि हमें पूरा 12% का ही ब्याज मिलेगा। दूसरी कंडीशन में पहले छह महीने में छह परसेंट और छह और छह का भी छह परसेंट, ये भी ब्याज मिलेगा। तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, 12.36%। इन दोनों का जो अंतर आएगा डिफरेंस, वो आ जाएगा 0.36%। तो 4000 का 0.36%, पॉइंट गया दो जीरो और आ गए एक दो तीन एक दो तीन, छत्तीस चौक एक सौ चवालीस बटे दस, यानी कि वैल्यू आ जाएगी फोर्टीन पॉइंट, वैल्यू आ जाएगी फोर्टीन पॉइंट फोर रुपीज। बोलो सभी लोग बताओ फटाफट से, पॉइंट क्लियर? यहां तक चीजें क्लियर हैं सभी की? चलो अब इस क्वेश्चन को, वही सेम क्वेश्चन है, वही सेम क्वेश्चन है, वैल्यू अलग है, बताइए फटाफट फास्ट। जब ब्याज का भुगतान वार्षिक और अर्धवार्षिक से किया जाता है तो एक वर्ष के लिए आठ परसेंट की दर से अठहत्तर सौ रुपए की राशि पर अंतर पूछ रहा है, अंतर। तो ये तो मुझे पता है कि अगर मैं ईयरली, पहली कंडीशन, अगर मैं ईयरली ब्याज लूंगा तो मुझे आठ परसेंट मिलेगा। कितना मिलेगा? आठ परसेंट मिलेगा। बोलो हाँ या ना। अगर मैं वार्षिक ब्याज लूंगा तो आठ परसेंट मिलेगा, मगर अगर मैं सेकंड कंडीशन के हिसाब से लूंगा तो पहले छह महीने में चार परसेंट, अगले छह महीने में चार और चार का भी चार परसेंट और चार का भी चार परसेंट, यानी कि चार और चार आठ और सोलह, यानी कि आठ दशमलव एक छह परसेंट, आठ दशमलव एक छह परसेंट। बोलो क्लियर? तो इसका और इसका डिफरेंस, यहां पर पॉइंट समझना, इसका और इसका डिफरेंस कितना आ जाएगा? पॉइंट वन सिक्स परसेंट। तो ये हमारा अंतर आने वाला है, डिफरेंस, मगर किसका भाई? एक्स परसेंट, हमने कहा दस परसेंट अंतर आ रहा है माना, तो दस परसेंट किसका? अठहत्तर सौ रुपए का। तो यहां पर कितना आ रहा है? पॉइंट वन सिक्स परसेंट, तो अठहत्तर सौ रुपए का पॉइंट वन सिक्स परसेंट। पॉइंट गया दो जीरो आ गए अपॉन में, पॉइंट गया दो जीरो आ गए, और दो जीरो से दो जीरो यहां पर क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। छह अट्ठे अड़तालीस आठ, तो ये तो ये तो हो ही नहीं सकता, ये भी नहीं हो सकता, पर यहीं से कर लो। सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, सोलह सत्ते एक सौ बारह और बारह एक सौ चौबीस है कहीं पर क्या? अपॉन में हंड्रेड है, twelve point four eight, that means third one is your correct answer, not first one. Third one is your correct answer, not first one. Got it और नॉट? यहां पर चीजें क्लियर हैं, यहां पर पॉइंट क्लियर है, बोलो यस और नो। गॉट इट? चलो अच्छी बात है अगर यहां तक चीजें क्लियर हैं तो। चलो लाइक फटाफट से करते चलो सारे भाई बहन लोग, ठीक है। रेगुलर बेसिस पर डेली अपन लोगों की क्लास चलती है, उस क्लास का हिस्सा बनिए, ठीक है। और इसी सीरीज को आगे भी बढ़ाएंगे अपन लोग, इसी सीरीज को आगे भी बढ़ाएंगे, ठीक है। तो डेली मेरे साथ यहाँ पर जुड़ा करिए आप लोग। ये ऑफर का लास्ट डेट है आज, जिसमें एक साल के Subscription पर दस परसेंट की छूट तो मिली मिल रही है, और आपको चौदह महीने के लिए वो Subscription मिल रहा है, यानी कि एक साल वाले का जो एक्सिस है one year equals to fourteen months, ठीक है, and two year equals to twenty eight month. तो इसका बेनिफिट ले सकते हैं इस कोड को यूज करके। टुडे इज लास्ट, ठीक है, got it, today is last. तो इसका बेनिफिट आप लोग ले सकते हैं और साथ ही साथ इसका भी बेनिफिट ले सकते हैं। SSC exams scholarship test ये आप लोगों का 22 जनवरी को हो रहा है दो बजे। तो अगर अभी तक आप लोगों ने इसमें एनरोल नहीं किया है तो फटाफट से एनरोल कर लीजिएगा अभी के अभी। टॉप 500 एस्पिरेंट्स को इसमें स्कॉलरशिप मिलेगी, ठीक है। हाँ, डेली क्लास की टाइमिंग होगी अपनी 5 पीएम, 5 बजे अपन लोगों की डेली क्लास चलेगी आंसू। तो डेली 5 बजे आप लोग मेरे साथ जुड़ सकते हैं। चलिए अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए, एंजॉय करिए। कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye, take care and love you दोस्तों।